नमस्ते मिकल्पना रिसोई संसार चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने वाले हैं फूल गोबी के पराथे पराथे खाना सर्दियों में किसे पसंद नहीं होता और बहुत सारे पराथे बनाये जाते हैं घर में तो आज हम ट्रिक के साथ फूल गोबी के पराथे बना है आटा हम जितना सॉफ्ट लगाएंगे पराठे उतने ही अच्छे बनेंगे इसमें डाल देते हैं हम स्वादनुसान नमक और अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका आटा तयार करेंगे चपाती का हम आटा लगाते हैं उससे सौफ्ट आटा लगाना है हमें पराठो के लिए तबी हमारे पराठे अच्छे बनेंगे और मसाला बाहर नहीं निकलेगा तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हमें सौफ्ट आटा तयार करना है इसका हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका सौफ्ट आटा लगाएंगे बहुत ही धीला आटा लगाना है ताकि इसे बेलने में कोई भी परेशा नहीं आए क्योंकि पराठे बहुत ही हलके हाथ से बेल ले जाते हैं अगर हमारा आटा टाइट होगा तो पराठे अच्छे नहीं मनेंगे तो हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इस आटे में अच्छे से लोच दे देना है आटे में हमने लोच दे दिया है और लास्ट में इसमें हम थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे तो थोड़ा सा तेल लगाकर हम इसे अच्छ से मसल लेना है तो ये देखिए बहुत ही हमारा आटा सॉफ्ट लगा है और ये देखिए फिंगर लगाने से आपको पता लग रहा होगा कि आटा हमारा कितना सॉफ्ट है और ये थोड़ा बहुत जो ये आटा सेट होने में रह गया है थोड़ी देर हम इसे ढग कर ऐसे ही रख देंगे तो ये आटा और भी अच्छा हो जाएगा तो आटा हमारा लगकर तयार है और अब हमें फूल गोबी तयार करनी है तो हमने ये एक बड़ी साइच की फूल गोबी ले ली है तो लगभग ये वन केजी की गोबी होगी तो ये बहुत ही अच्छी गोबी है इसमें कोई किड़े उड़े नहीं है और इसे हमने अच्छे से ढोबी लिया है और अब हमें इसे पहले तोड लेना है ताकि और अच्छे से हम चेक कर पाए और इसे तोडने के बाद भी हम एक बार अच्छे से धूलेंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छे से धूल जाए तो पहले इसे हम तोड लेते हैं तो देखिए हमने इसे तोड लिया है एक बार और हम इसे अच्छे से पानी से धूलेंगे क्योंकि बाद में जब हम इसे कद्दुकस करेंगे उसके बाद हम धूल नहीं पाएंगे तो इसे पहले ही हमें अच्छे से धूलेना है फूल गोबी को कद्दुकस कर लेना है आप चाहें तो कोई सी भी कस्मी ले सकते हैं तो हमारे पास इस तरह की कस्मी है तो हमने देखी ये कद्दुकस कर रहे हैं फून गोवी को हम इसे कद्दुकस कर लेंगे फटाफट से तो ये देखिए हमने गोवी को कद्दुकस कर लिया है और आप देख सकते हैं हमने किस तरह कद्दूकस किया है तो चलिए अब हम इसका मसाला बनाते हैं तो हमने मसाले के लिए ये सामान तयार कर लिया है ये दो से तीन हरी मिर्च बारिक कटी वी और लसर कुटा हुआ अद्रक दरदरा किया हुआ और ये धनिया पत्ती जिसे हमने धो कर अच्छे से कट कर लिया है तयार कर लिया है अब कडाई में सबसे पहले हमें एक चम्मस तेल डालना है तेल हमें जादा नहीं डालना है उसके बाद हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे जीरा और एक चोथाई चमबस तालेंगे हम अजवायन थोड़ी सी हमें डालनी है हींग आब ये एक चमबस तालेंगे अध्रग ग्रेट किया वा और ये 0.5 चमबस तालेंगे हम लसन कुटा वा तो चला लेंगे से और साथ ही हमें डाल देनी है यह रिमिर्च जो अब दो मिनिटी से पका लेंगे वैसे तो मसाले कच्चे ही मिलाए जाते हैं परन्तु हमें परफेक्ट पराठे बनाने के लिए जो गोभी में पानी होता है उसे खतम करने के लिए इस तरीके से अगर हम मसाला तयार करेंगे तो बहुत ही अच्छे पराठे बनेंगे और साथ ही साथ स्वादिष्ट भी बनेंगे तो अब दो मिनिटी से डाल दिया है और उसके बाद हमें डालना है यह गोभी जो हमने कद्दुकस कर ली थी वो हम सारी इसके अंदर डाल देंगे तो थोड़ी देर इसे ऐसे ही चला देंगे ताकि इसमें जो गोभी प्यास नहीं डाला है अगर आप प्यास पसंद करते हैं तो बारीक कटेवे प्यास पहले तेल में फ्राइ कर सकते हैं हम और पराठे में पूरा गोवी का फ्लेवर चाहिए, इसलिए रीच प्याज इसकित कर दिया आप चाहे तो डाल सकते हैं, तो हमने इसे थोड़ी देर ऐसे ही चला लिया है, और थोड़ा सा इसका पानी चला गया है, तो अब इसमें मसाले मिला रहे हैं, आदी चम्मच हल्वी, लाल मिर्च मिलाएंगे तो हम इसमें तीन चम्मच लाल मिर्च मिला देते हैं और आधी चम्मच सौफ अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब आप अपने टेस्ट के अनुसार में नमक दाल सकते हैं हमने इसमें दो चम्मच नमक डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हमने गैस को ओन ही कर रखा है और ये देखिए मसाले में अब बिल्कुल भी पानी नहीं है तो हमने इसमें नमक डाला है इसलिए इसे एक मिनेट और चला लेंगे तो ये देखिए इसमें अब पानी नहीं है लेकिन अगर फिर भी अगर इसमें हमें थोड़ा बहुत भी मसाला गीला लगता है तो आप इसमें दो चम्मच भुना हुआ बेशन भी डाल सकते हैं इससे पराठे स्वादिश्ट भी बनेंगे और जो भी पानी होगा वो इसमें सोक लेगा और लाश्ट में हम इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया जिससे पराठे और भी अच्छे लगते हैं तो लाश्ट में हमने इसमें हरा धनिया खटावा डाल दिया है और अब इसे अच्छे से मेक्स कर लेंगे आप इसे और भी चटपटा बनाना चाहते हैं तो इसमें एक चम्मच गरम मसाला भी पार देंगे उसके बाद हम पराती त्यार करेंगे तो यह देखिए हमने मसाला बनाया तब تक हमारा आटा और अच्छे असे से पार आप देख सकते हैं उठाने से इसे एक बार और अच्छे से कर लेंगे यह देखिए कितना सौफ्ट और लचीला आटा बना हैaire और ये देखिए आटा सेट हो चुका है बहुत ही और अब हमें सुखा आटा ले लेना है तो हम थोड़ा सा सुखा आटा ले लेंगे पराठे के लिए तो अब पराठे के लिए हमें एक लोई तोड़ लेनी है तो हम जितनी चपाती के लिए लोई लेते हैं उससे हमें बढ़ फिल होगा, तो हमने एक ये लोई तोड़ ली है और अब इसमें सुखाटा लगा लेंगे, और इसे इस तरीके से हम कटोरी नुमा बना लेंगे मसाले के लिए, तो साइड में से हम पतला करते जाएंगे और बीच का हिस्सा मोटा रहना चाहिए, आप चाहें तो थोड़ा सा पेल करना करांके, भी बना सकते हैं, इस तरीके से बनाएंगे तो पराठे अच्छे भरे भड़े पराठे बनेंगे, अब इसमें हमें मसाला किल करना है, तो अच्छे से, दबा दबा कर मसाला भर लेंगे हम, तो हमने ये दो चम्मच मसाला भर लिया है और अब इसे बंद करेंगे इसे दबाते हुए हमें अच्छे से बंद कर लेना है तो ये देखिए हमने इसमें मसाला अच्छे से भर दिया है और इसे दबा कर रसल लिया है और अगर आटा एक्ष्टा हो तो आप हटा सकते हैं तो हमारा आटा एकदम सही है और अब इसमें फिर से हम सूखा आटा लगा लेंगे और इसे इस तरीके से हातों से दबा कर थोड़ा सा हम बेल लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और लगा लेंगे और अब हमने इसे चेकले पर ले लिया है हाटों से इसे किनारी को अच्छे से प्रैस कर देंगे और हलके हाटों से हमें इसे पराठे को बेलना है तो बहुत ही हलके हाटों से बेलना होता है हाटा हमने सौफ लगाया है इसलिए आसानी से बिल जाता है हमने इस पराठे को बेल लिया है और बहुत ही अच्छा पराठा बनाया हमारा और किनारी से कोई भी मसाला नहीं निकला है और बीच में जो ये दिख रहे हैं तो बहुत ही अच्छा पराठा दिखेगा तो अब हमें इसे तवे पे डाल लेना है तो ये देखिए हलकी सी फुलावट आ गई है इसके अंदर तो ये हलका सिख गया है तो हम इस पराठे को अब पलड़ देंगे ये देखिए हमारा बीच बीच में से मसाला दिख रहा है तो ये बहुत ही अच्छा पराठा बरेगा तो अब ये दूसरी तरफ से भी हलका सिख गया है अब हम इसके तेल लगा लेंगे थुड़ा सा तो आप चाहें तो घी में भी बना सकते हैं तो इसे दबाते वे हमने पराठे को अच्छे से सेख लिया है और बहुत ही अच्छा पराठा बनाया हमारा तो अब इस पराठे को निकान लेंगे हम तो यह देखिए दूसरा पराठा भी हमने बना लिया है और इसी तरीके से हम सारे पराठे बना लेंगे बहुत ही अच्छा पराथे बने हैं हमारे इसके साथ ही हमने बनाई है ग्रीन हरे धनिये की चट्मी तो यह देखिए बहुत ही अच्छा पराथा बना है और हमारा और यह देखिए और अंदर तक इसमें मसाला है और यह क्रिस्पी पराथा है वाव बहुत ही यम्मी पराथा बना है और आप इसके अंदर ये देखिए मसाला भी देख सकते हैं पूरा अंदर तक फिल मसाला है देखे कितना अच्छा पराठा बना है हमारा गोटी का और इसे हम ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेर करें च नहीं रेसिपिके साथ बाई